अब देखो, जो भी अपन GST के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उसको तीन पॉइंट ऑफ व्यू को ध्यान में रखे, रख के करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, लिखते जाना सब। Determination of value of goods supplied by manufacturers. इसका हिंदी में लिखो, माल उत्पादकों द्वारा माल की पूर्ति की दशा में मूल्य निर्धारण। माल उत्पादकों द्वारा माल की पूर्ति की दशा में मूल्य निर्धारण लिखा।
Yes ma'am.
नेक्स्ट लिखो, determination of value of goods supplied by traders. वितरकों व्यापारियों, लिखो वितरकों व्यापारियों आदि की दशा में माल के विक्रय की दशा में मूल्य निर्धारण। फिर लिखो थर्ड, कहीं छूटा क्या किसी का?
मैम एक बार फर्स्ट पॉइंट बोलिए ना, मेरे से छूट गया।
माल उत्पादकों द्वारा माल की पूर्ति की दशा में मूल्य निर्धारण। माल उत्पादकों द्वारा माल की पूर्ति की दशा में मूल्य निर्धारण। माइक म्यूट कर लो जिसका भी ऑन है। थर्ड लिखो, determination by taxable value of services. सेवा प्रदायकों द्वारा सेवाओं की पूर्ति के, सेवा प्रदायकों द्वारा सेवाओं की पूर्ति के कर योग्य मूल्य का निर्धारण।
सेवा प्रदायकों द्वारा सेवाओं की पूर्ति के कर योग्य मूल्य का निर्धारण। अब इसमें देखो, हम जब भी प्रैक्टिकल सॉल्व करेंगे जीएसटी का, अब आपका यूनिट थ्री रहे या यूनिट फोर रहे या यूनिट फाइव रहे, पूरा जीएसटी एक साथ चलेगा प्रैक्टिकल, और पूरा थ्योरी भी मैं एक साथ कवर करूँगी तीनों टॉपिक। कभी भी थ्री थर्ड यूनिट का कर सकते हैं, कभी भी फोर्थ का, कभी भी फिफ्थ का, बस कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। तो प्रैक्टिकल को इन तीन पॉइंट ऑफ व्यू से करेंगे। आप लोग ध्यान में रखना, एग्जाम में आपको क्वेश्चन जो कैलकुलेट करने बोलेगा जीएसटी, वो आपको किस बेस पे पूछा है, मैन्युफैक्चरर के बेस पे पूछा है या फिर जो ट्रेडर है। देखो तीन स्टेज से क्रॉस होता है, एक तो ये सर्विस का अलग ही बना दिया, और सेकंड वाला देखो जो उत्पादक है, उत्पादक से कहाँ जाता है, व्यापारियों के पास, बिजनेस के पास, होलसेल डीलर्स के पास जाता है। तो ऐसे ही तो ऐसी सिचुएशन में क्या करना पड़ेगा, ध्यान देना पड़ेगा। लिखा ये तीनों पॉइंट सबने।
Yes ma'am.
अब देखो,
Yes ma'am.
या इसको चाहो तो दो पार्ट में भी डिवाइड कर सकते हो। अब देखो दो पार्ट में कैसे डिसाइड डिवाइड होगा। ये जो मैन्युफैक्चरर्स और ट्रेडर्स है ना, इसको एक जगह कर दो। क्यों पता है, ये देखो ये गुड्स की बात है, ये भी गुड्स की बात है, बात है, और ये है एक सर्विस। तो गुड्स में दो है, मैन्युफैक्चरर और ट्रेडर्स, और सर्विस में सिर्फ एक ही सर्विस। अब हमको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, ट्रांजेक्शन वैल्यू निकालना पड़ेगा। ट्रांजेक्शन वैल्यू मतलब प्राइस, जो गुड्स की प्राइस है वो, उसमें क्या ऐड करना है, उसमें से क्या माइनस करना है, तो ये सारी चीजें आएँगी इसमें। तो एक PROFORMA बनाओ जीएसटी के लिए, बनाओ PROFORMA, सब बनाएँगे PROFORMA, एक पर्टिकुलर का और दो अमाउंट्स के कॉलम बनाएँगे आप लोग।
फर्स्ट पॉइंट ऐड करना पर्टिकुलर में, ट्रांजैक्शन वैल्यू या फिर इनवॉइस प्राइस, माल का व्यवहार मूल्य या फिर बीजक मूल्य। जल्दी जल्दी सॉल्व करो, मतलब आई मीन जल्दी जल्दी लिखो। ट्रांजैक्शन वैल्यू या फिर इनवॉइस प्राइस, माल का व्यवहार मूल्य या फिर बीजक मूल्य। इसके बाद ऐड करेंगे अपन कुछ आइटम्स। क्या ऐड करेंगे? पहले तो अगर कोई दूसरा टैक्स लगा है लेकिन GST को छोड़ के, GST के अलावा अन्य उपकर, GST के अलावा अन्य कर एवं उपकर, other taxes and except GST। अगर GST दिया है आपके क्वेश्चन में तो आप उसको छोड़ के जो भी और दुनिया भर का टैक्स है वो ऐड करेंगे। सेकंड लिखेंगे पैकिंग चार्जेस। पैकिंग चार्जेस के बाद लिखो design and engineering charges, consultancy charges, testing fees, inspection fees, दुनिया भर के जो चार्जेस होते हैं। लिखो डिजाइन एवं इंजीनियरिंग व्यय, परामर्श शुल्क, परीक्षण शुल्क, निरीक्षण शुल्क, टेस्टिंग।
बोलेंगे पापा वो बनाएँगे उसी में हम लोग सपना देखेंगे। वहाँ होते तो डॉक्टर है ना, यहाँ का डॉक्टर का पैसा चलता है मेरे अपने दोस्त का स्टेशन से भी उधर है और इधर मार्केट वहाँ मेरे दोस्त का वहाँ उसको ना करवा लो।
फिर क्या ऐड करेंगे इसमें? लोडिंग चार्जेस, वेटमेंट चार्जेस। मतलब अगर कोई गुड्स भारी है, देखो गुड्स की बात हो रही है, मूवेबल गुड्स है ना, तो वो सुना है आप लोगों ने धर्म कांटा लिखा होता है कहीं पे जहाँ पे वेट होता है ट्रक्स वगैरह का, देखा है किसी ने?
Yes ma'am. Yes ma'am.
सिर्फ एक ने सुना है, देखा है, और कोई?
Yes ma'am.
क्या दिखा? यस मैं क्या क्या दिखा?
मैम वो धर्म कांटा करके लिखा रहता है, बस वही।
रहता है ना, हाँ, तो वो पता था किस पर्पस के लिए वो
मैम वो ट्रक का पूरा उसमें वेट नापते हैं मैम, कितना सब वजन कितना है।
वेट नापते हैं, कितने का वजन है, कितने का क्या है, तो वो charges, weight charges. Weight charges के बाद आउटवर्ड फ्रेट, देखो वेटमेंट के साथ लोडिंग चार्जेस भी ऐड कर सकते हो। वेट चार्जेस, लोडिंग, फिर लिखो परिवहन भाड़ा एवं बीमा, आउटवर्ड फ्रेट एंड इंश्योरेंस। फिर <coughs> जो आफ्टर सेल सर्विस दी जाती है ना अपने को, एक साल की वारंटी, दो साल की गारंटी, तो वो भी प्राइस ऑलरेडी क्या होता है उसमें जुड़ा रहता है, इसलिए हमको फ्री सर्विस देते हैं। तो कुछ भी फ्री नहीं है वो, आफ्टर सेल सर्विस के भी प्राइस जुड़ चुके रहते हैं। देखो जैसे अभी ऐड किया इसमें। आगे देखो इंस्टॉलेशन चार्जेस, इंस्टॉलेशन देखो फ्री सेल सर्विस जो सिक्स पॉइंट लिखा है उसको हिंदी में लिख सकते हो, वारंटी अवधि में विक्रय उपरांत फ्री सेवाओं का मूल्य, वारंटी अवधि में विक्रय उपरांत सेवाओं का मूल्य। आगे लिखो इंस्टॉलेशन चार्जेस स्थापित करने के व्यय। एट्थ लिखो expenditure by receipt on behalf of supplier, expenditure by recipient, recipient मतलब जिसको सामान मिलने वाला है, है ना, उसको रिसिपेंट। एट्थ इसको लिखो पूर्तिकर्ता की ओर से प्राप्तकर्ता द्वारा किया गया कोई व्यय।
नाइन्थ लिखो इंटरेस्ट, लेट फीस और पेनाल्टी फॉर डिलेड पेमेंट, मतलब देरी से भुगतान की दशा में ब्याज, जुर्माना, विलंब शुल्क। टेंथ लिखो सब्सिडी, लेकिन कौन सी, गवर्नमेंट वाली नहीं, subsidy directly linked to supply, सरकार के अलावा अन्य द्वारा पूर्ति के संबंध में कोई सहायक राशि। सब्सिडी को हिंदी में सहायक राशि बोलना, सरकार के अलावा, ये गवर्नमेंट वाली नहीं है। किसी को डाउट है किसी भी पॉइंट्स में?
No ma'am.
आगे देखो, ये तो हो गया ऐड करने का, अब लेस करेंगे। डिस्काउंट, किसी भी टाइप का डिस्काउंट, ठीक, चाहे ट्रेड डिस्काउंट हो, चाहे कैश डिस्काउंट हो या क्वांटिटी डिस्काउंट। ये हो जाएगा लास्ट में at the end taxable value of supply. ये होगा अपना फाइनल आंसर। फाइनल आंसर नहीं होगा, इस पे अब हम लोग टैक्स लगाएँगे।
क्लियर है यहाँ तक? कोई डाउट GST के PROFORMA में?
No ma'am.
और कोई किसी को? युद्धवीर बताओ, सौम्या, श्वेता, रिया, कोई डाउट है तो पूछो बेटा।
No ma'am. No मैम।
लिखा सबने? देखो ये जो फॉर्म PROFORMA बताया है, नोटिस करो इसमें लास्ट में देखो क्या लिखा है, taxable value of supply. Red spot को फॉलो करो सब। टैक्सेबल वैल्यू ऑफ सप्लाई, देखो जहां जो GST लिखा है determination of value of good supply, तो सप्लाई करने के लिए रेडी, तो जब अपना ये गुड्स प्रोड्यूस हुआ, ये सप्लाई करने के लिए रेडी हो गया है अपना गुड्स, तो टैक्सेबल वैल्यू ये निकलेगी वैल्यू। अब GST अलग से निकालेंगे, कैसे निकालेंगे उसके लिए देखो, हटाऊं ये जो भी लिखा है,
यस मैम, लिख ली।
नेक्स्ट देखो, देखो जैसे कैलकुलेट करना था टैक्स, कल एक लास्ट में क्वेश्चन करवाई थी, याद है GST के लिए, प्रैक्टिकल किए थे अपन कल लास्ट क्लास में, तो वैसे ही निकलेगा।
Yes ma'am.
लेकिन बस एक चीज का ध्यान रखना है इसमें, अगर क्वेश्चन में लिखा है कि GST जुड़ा हुआ है, GST is included, अगर व्यवहार मूल्य में GST शामिल है तो GST कैसे कैलकुलेट करोगे? लिखो, यदि व्यवहार मूल्य में GST शामिल है, क्वेश्चन में लिखा होगा if value of GST is included, तब क्या करेंगे ऐसी सिचुएशन में, जो टैक्सेबल वैल्यू निकाले हैं लास्ट वाले PROFORMA में, वो अमाउंट इनटू जो भी रेट ऑफ GST होगा अपॉन Upon hundred plus GST कर देना। अगर GST इंक्लूडेड है तो, अगर GST इंक्लूडेड नहीं है, if GST is not included तब लिखना direct taxable value into GS rate of GST upon hundred. किसी को डाउट है? पहले वाले में लिखना यदि व्यवहार मूल्य में GST शामिल नहीं है, सॉरी शामिल है, और सेकंड वाले में यदि व्यवहार मूल्य में GST शामिल नहीं है। किसी को डाउट यहाँ तक?
No ma'am.
एक proforma Calculation of GST payable.
No ma'am.
Ma'am
hmm,
ma'am ये फॉर्मूला में लगाने के बाद जो भी वैल्यू आएगा वो क्या रहेगा मैम? मतलब इस फॉर्मूले से निकलेगा क्या?
GST tax निकलेगा बेटा। कल देखो, देखो इधर देखो, ये देखो, यहाँ पे फॉलो करो एक चीज, ये देखो जो भी टैक्सेबल वैल्यू होगी अगर उस पर रेट लगाऊँगी टेन परसेंट तो GST निकलेगा ना, है ना।
मैम जितना टैक्स पे करेंगे वो। Yes ma'am.
लेकिन ये वाली कौन सी सिचुएशन है, अगर मान लो उस जो अमाउंट है टैक्सेबल वैल्यू उसमें ही GST जुड़ा हुआ है, तो हम GST को कैसे अलग करेंगे? Taxable value into rate of GST upon hundred plus GST. वो जब अपन प्रैक्टिकल करेंगे ना तो पूरी क्लैरिटी आ जाएगी, टेंशन मत लो अभी, स्टेप बाय स्टेप चलो बस। चलो इसके लिए लिखो कर योग्य आपूर्ति पर देय GST की गणना, calculation of GST payable on taxable supply.
जो अमाउंट निकाले लास्ट पैराग्राफ से, अब उसी को लेके चलेंगे यहाँ पे। अब हमको जीएसटी कैलकुलेट करना है यहाँ पे। अमाउंट वाला कॉलम बनाना। कल करवाई थी मैं आप लोगों को। इंटर स्टेट होगा इन केस ऑफ़ इंट्रा स्टेट राज्य के भीतर माल पूर्ति की दशा में क्या लगेगा एक? सीजीएसटी फिर एसजीएसटी या अगर ये नहीं लगता है तो इंटर स्टेट सप्लाई लगेगा आईजीएसटी आईजीएसटी में तो जितना परसेंट दिया होगा पूरा लगाएँगे। और जो ऊपर वाले केस में अगर आ, कितना परसेंट है सपोज़ ब्रैकेट में लिखना सपोज़ लेट है ना अज्यूम टेन परसेंट तो कैसे करेंगे कैलकुलेट सीजीएसटी कितना हो जाएगा? फाइव परसेंट और एसजीएसटी भी कितना हो जाएगा? फाइव
Five
और अगर इंटर स्टेट सप्लाई है तो पूरा का पूरा आईजीएसटी लगेगा कितना परसेंट? टेन परसेंट। क्लियर हुई? क्लियर हुआ सबको?
yes ma'am.
ठीक, इसके बाद जो भी निकलेगा अमाउंट उसमें लेस करेंगे।
Yes ma'am.
आईटीसी याद है बताई थी? Input tax credit
Yes ma'am.
वो माइनस करेंगे। फ़र्स्ट और सेकंड से जो भी आएगा उसको टोटल करके करना। टोटल जीएसटी पेबल उसमें जो भी आएगा इनपुट टैक्स क्रेडिट माइनस तो वो हो जाएगा नेट जीएसटी पेबल। और ये जो कैलकुलेशन का पार्ट है फाइव परसेंट टेन परसेंट ये कैलकुलेशन वाला पार्ट ये यहाँ पे जो लिखवाई हूँ, ये ऐसे निकलेगा।
तो नेट GST पेबल क्या हो जाएगा, जो लास्ट में आएगा अपना। रेड स्पॉट को फॉलो करो सब। देखो इधर, ये जो GST निकला है five percent, five percent, ten percent, ये कैसे निकलेगा? ऐसे, ये इस बेस पे निकलेगा या फिर ये इस बेस पे। आ रहा है समझ में?